नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ Public Sanitation, सार्वजनिक स्वच्छता क्या है और इसका दैनिक जीवन में कितना महत्व है।
Public Sanitation, सार्वजनिक स्वच्छता का दैनिक जीवन में क्या लाभ है? आरोग्य जीवन व्यतीत करने और दीर्घायु पाने के लिए मानव जीवन में सैनिटेशन का बहुत बड़ा importance है। सैनिटेशन का क्षेत्र अपने शरीर की सफाई तक सीमित नहीं है, अपने आसपास के इन्वायरमेंट को भी स्वच्छ रखना उतना ही आवश्यक है जितना अपने बॉडी की सफाई। अनेक अकस्मात फैलने वाले रोगों का कारण दूषित तथा गंदे वातावरण में जीवन व्यतीत करना है। जहाँ दूषित जल का सेवन हेल्थ के लिए हार्मफुल है, वहाँ आसपास की गंदगी से उत्पन्न दूषित गैस तथा मल मूत्र में पनपने वाली मक्खियाँ, कीटाणु भी मानव शरीर को भयानक रोग का शिकार बनाकर छोड़ते हैं। आज का साधारण मनुष्य जीवन स्तर को प्राप्त करने के लिए गांव छोड़कर शहरों की ओर भाग रहा है। जनसंख्या अत्यधिक बढ़ जाने से शहर अपनी सीमाओं से बाहर आ गए हैं, जिसके कारण नागरिकों को क्लीन वाटर और क्लीन इन्वायरमेंट उपलब्ध नहीं हो रहा है। अच्छे और सुंदर कहलाने वाले नगर अब Slums में परिवर्तित हो गए हैं। शहरों के इन स्लम एरिया में दूषित वातावरण में रहने से मनुष्य को आधुनिक जीवन स्तर तो नहीं मिल रहा है, बल्कि उसका अपना विकास भी रुक गया है और वह शुद्ध व साफ वातावरण में सांस लेने के लिए इन स्लम से कहीं दूर भाग जाने के लिए भी तैयार है। इस तरह के सिचुएशन से निपटने के लिए आज Sanitation Engineering का importance बढ़ गया है। सैनिटेशन मैनेजमेंट के लिए राज्यों में पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट स्थापित हैं, जो वाटर सप्लाई के साथ साथ सैनिटेशन मैनेजमेंट तथा Sewage treatment plant के कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस का कार्य करते हैं। Sanitation Engineering में सीवेज को सीवर के माध्यम से शहर से बाहर ले जाकर आधुनिक विधियों द्वारा डिस्पोजल किया जाता है। Stages of sanitation. Sanitation के थ्री स्टेज होते हैं। फर्स्ट है Collection of Refuse. इसके अंतर्गत सिटी के solid, semi solid, liquids, waste substance को सेपरेट करके कलेक्शन किया जाता है। सेकंड है कन्वेंस ऑफ रिफ्यूज़। इसमें ड्राई वेस्टेज को ट्रकों या ठेलों के द्वारा शहर से बाहर ले जाया जाता है और सीवेज को सीवर के द्वारा शहर से बाहर ले जाया जाता है। Third point, disposal of refuse. इसमें सॉलिड सब्सटेंस व नाइट सॉइल का डिफरेंट मेथड से डिस्पोजल किया जाता है। गार्बेज को गड्ढों में भर दिया जाता है। सीवेज को जहाँ तक हो सके थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट करके किसी नियरेस्ट नदी नाले में डाल दिया जाता है। System of sanitation, first method है कंजर्वेशन सिस्टम और ड्राई सिस्टम, सेकंड है वाटर कैरिज सिस्टम।
ड्राई सिस्टम में वेरियस टाइप्स के waste substance को वेरियस मेथड से कलेक्शन किया जाता है और अलग अलग इनका डिस्पोजल किया जाता है। सड़कों और गलियों में उचित दूरी पर डस्टबिन स्थापित किए जाते हैं, जहाँ पर लोग घरों का कूड़ा कचरा उस डस्टबिन में डाल देते हैं। दिन में एक या दो बार गार्बेज को इकट्ठा करके गाड़ियों द्वारा शहर से बाहर ले जाए जाते हैं और इसको बाहर ले जाकर डंपिंग यार्ड में डाल दिया जाता है। गंदा पानी और वर्षा जल खुली नालियों द्वारा शहर से बाहर ले जाया जाता है और किसी नदी नाले या प्राकृतिक गड्ढे में छोड़ दिया जाता है। यदि ऐसा नहीं किया जा सकता है तो घरों से बाहर सोक पिट बनाकर उसमें डाल दिया जाता है। Third point, night soil. Night soil के लिए सूखी लैट्रिन में पात्र रखे जाते हैं या नाइट सॉइल को टोकरियों में एकत्रित करके शहर से बाहर ले जाकर खाइयों में डाल दिया जाता है। खाई के भर जाने पर इसमें मिट्टी डाल दिया जाता है और कुछ समय के बाद यह मैन्योर बन जाता है। ड्राई सिस्टम के मेरिट्स, इस पद्धति में सूखी लैट्रिन बनाने में कम खर्च आता है और कम पानी की आवश्यकता होती है। स्लज सामान खुली नालियों में बहता है। सेकंड है, नाइट सॉइल खाद के रूप में खेती के लिए काम आता है या एक सस्ती प्रक्रिया है। ड्राई सिस्टम के डीमेरिट्स, यह एक अस्वास्थ्यकर प्रणाली है। मल मूत्र के गलने सड़ने से दुर्गंध उत्पन्न होती है, जिससे वातावरण दूषित हो जाता है और कई बीमारियाँ फैलने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। मल गंदगी से भरी बैलगाड़ियाँ और बैल ठेले जब शहर की संकरी गलियों सड़कों से निकलते हैं तो लोगों को परेशानी होती है। इस पद्धति में मल मूत्र शौचालयों और मलकुंडों में पड़ा सड़ता रहता है, जिससे दुर्गंध पैदा होती है और गंदगी फैलती है तथा मक्खियों का जमाव होता है, जिससे वातावरण प्रदूषित होता है। यह सफाई पद्धति एक विशेष वर्ग के लोगों पर थोपी जाती है, जिसे मेस्तर या भंगी कहते हैं। वह किसी भी समय झाड़ू पट्टी छोड़कर हड़ताल कर सकते हैं या इस कार्य को मना कर सकते हैं। पुराने समय में यह पद्धति उपयोग में लाई जाती थी, किंतु अब इस पद्धति का समाज से बहिष्कार करना चाहिए, जिससे समाज में सामाजिक अन्याय उत्पन्न होता है। आज के आधुनिक युग में एक मनुष्य का मल दूसरे आदमी द्वारा उठाया जाए यह एक घोर सामाजिक अन्याय है। यह पद्धति बनाए रखना आज के सभ्य समाज पर एक कलंक है। Second method, water carry system. इस सिस्टम में नाइट सॉइल को पानी द्वारा सीवर्स में बहाकर शहर से बाहर ले जाया जाता है और साइंटिफिक मेथड द्वारा डिस्पोजल किया जाता है। क्योंकि इस पद्धति में पानी की मुख्य भूमिका है, इसलिए इसे वाटर कैरी सिस्टम कहा जाता है। नाइट सॉइल बहाने के लिए पानी का सबसे सस्ता और हर जगह प्राप्त होने होने वाला स्रोत है। इसमें घरों के अंदर वाटर क्लोसेट बनाई जाती है, जिसमें मल बहाने के लिए फ्लशिंग सिस्टम लगी रहती है। प्रयोग के बाद चैन खींचने व फ्लशिंग टैंक से 10 से 15 लीटर पानी तेज़ी से मल पात्र में घुसता है, मल इत्यादि को बहाकर सीवर में ले जाता है। सीवर में बहता हुआ यह गंदा पानी शहर से बाहर चला जाता है।
इस मेथड में पानी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है और पानी की मात्रा 99.9 परसेंट होती है और सॉलिड सब्सटेंस की मात्रा 0.91 परसेंट होता है। यह बड़ी आसानी से ढालूदार सीवर में बह जाता है। वर्तमान समय में शहरों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला यह पद्धति है।